आगरा में सरवाधेत लोग प्रिये चैनल सीनियूस के एक को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें संत श्रुमणी आचारश्री विद्यासागर महराज के परमशिष्य मुनिश्री वीरसागर महराज ससंग ताजनगरी में विराजमान है बुद्वार को छिपिटोलक की निर्मल सेवा सदन में एक धर्मसभा में मुनिराज ने प्रवच्नों के माद्यम से धर्म प्रभावना की नदी का प्रवाहा अनवरत रूप से चलता रहता है उस नदी में जो शीतल जल है वो प्यास बुचाने वाला है गंगा नदी का जल अम्रत तुल्य माना जाता है त्रप्ती दायक माना जाता है और इतना ही नहीं वैश्नों संप्रदाएं में यह माननेता है कि वह पाप को भी धोने वाला होता है वैसे नदी में इस्नान करने से हमारे पाप धुलते नहीं है लेकिन जो जो कहा जाता है कि गंगा में इस्नान कर लो तो वेक्ती के पाप धुल जाते है वो एक दूसरी ही द्रश्टी कौन से कहा गया है वो तो एक उधारण है जैसे नदी में इस्तनान करने से विक्ति की मलिंता दूर हो जाती है शरीर की शरीर में रहने वाले जो दागादी है वो धुल जाते है मुनिश्री 108 वीरसागर जी महराज ने भक्त जनों को प्रवचनों के माध्यम से बताया प्रभू, गुरू और शास्रे एक बहती नदी की तरह होते हैं इसमें डुपकी लगाकर भक्त तरू से पार हो सकता है संसारी विक्ति इतना आलसी इतना प्रमादी है कि वो चार कदम उठने को भी तयार नहीं चलने को तयार नहीं वो क्या चाहता है कि सूर्ग मेरे खिड़की तक आ गया है सुयम खिड़की को खोल दे मेरे बिस्तर तक आ जाए और मेरे उपर जो रजाई पड़ी है चद्दर पड़ा है वो भी हटा दे और मेरी आँखों तक प्रवेश कर जाए ताकि मुझे सब कुछ इसपष्ट दिखलाई दे यही चाहता है ना आज का संसारी वेखते क्या चाहता है क्यों आप लोग क्या चाहते है कि महराज जी चल करके आगरा तक आगए छीपी टूला तक आगए मंदिर तक आगए अब आप लोग चाहते हैं कि महराज जी अब आप ऐसे करो हमाए घर तक और आजाओ हमारे घर में बहुत सारे सदस हैं जो चद्दर ओड करके तान करके सू रहे हैं उन्हें उस निद्रा से उठा दो चद्दर हटा दो इतना ही नहीं आँक और ख़ाड करके खोल दो और उन्हें कुछ द्रश्टी प्रदान करते हैं मुनिश्री वीर सागर जी महराज ससंके निर्मल सेवसदन में विराजमान होने से भक्त जरों में खासा उत्सा बना हुआ है आचारिश्री विद्या सागर जी महराज के परम शिश्री मुनिश्री वीर सागर जी महराज मुनिश्री विशाल सागर जी महराज और मुनिश्री धवल सागर जी महराज का ताजनगरी में पहली बार मंगल चात्रमास हो रहा है सीनियों उसके लिए अजय बहादुर की रिपोर्ट